Hello everyone, welcome back to my channel. I hope आप सब बढ़िया होंगे और सर्दी में अपना खूब सारा ख्याल रख रहे होंगे। आज हमारे हस्बैंड पता नहीं भूल के फूल लेके आए हैं, किसके लिए लाए हैं वो तो उन्होंने बताया नहीं, पर इनको देख के बहुत ही अच्छा फील हो रहा है। इस तरह की छोटी छोटी चीज़ों से मुझे बहुत ज़्यादा खुशी भी मिलती है और पॉजिटिविटी भी ज़िंदगी में आती है। वैसे तो दोस्तों हम होम मेकर्स को सोचा जाता है कि घर में दो चार ही काम होते हैं करने को, वो दो चार काम तो होते ही हैं, पर उसके अलावा जो बहुत सारे काम सारा दिन चले रहते हैं वो कहाँ से आ जाते हैं फिर। दोस्तों मैंने अपने घर में लगा रखी है एक हाउस हेल्प और वो बर्तन धो देती हैं। बर्तन धुले हुए मिल जाते हैं पर उन्हें थोड़ी जल्दी जल्दी रहती है, वो धो तो देते हैं पर एक्चुअल में अच्छे से साफ़ नहीं हो पाते हैं। इवन मैं भी अगर धोऊं जल्दी में तो मुझसे भी ऐसे ऐसे कोने रह ही जाएँगे जहाँ ऑयल वगैरह इकट्ठा होता रहता है टाइम के साथ और उनकी हालत कुछ इस तरह से हो जाती है। और ये कढ़ाई मैं पता नहीं कितने सालों से यूज़ कर रही हूँ और इस तरह देखिए एक मोटी परत जम गई है। कई बार सोचा कि इसे मैं अब यूज़ करना बंद कर दूँ, पर ये एक ऐसी कढ़ाई होती है ना घर में जो अच्छी लगती है आपको, वैसी है ये, मोटी है, तो इसलिए खाना अच्छे से बनता है, जलता नहीं है। जब कभी जोश चढ़ता है तो बहुत अलग अलग तरीक़ों से मैं इसे साफ़ करने की ट्राई करती हूँ कि एकदम चमक जाए, ज़्यादा एफ़र्ट्स भी नहीं लगे। तो अभी विनेगर और बेकिंग सोडा इसमें लगा रही थी, थोड़ा सा हल्का हो गया पर ज़्यादा अच्छे से साफ़ नहीं हुआ है। वही है दोस्तों, जब आपके पास चीज़ नई हो तो उसकी केयर तभी से ही करना स्टार्ट कर देना चाहिए। वैसे ही हमारे आते हैं ये मिक्सर ग्राइंडर्स के जार, हम ऊपर से या अंदर से इनको यूज़ करते हैं, ग्राइंड करते हैं। इनके भी ये जो कॉर्नर्स होते हैं नीचे बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती हैं ना, इनमें फंस जाती है चीज़ें। साफ़ तो हो जाते हैं, ऐसा लगता है साफ़ हो गई हैं, बट एक्चुअल में इनमें टाइम के साथ कलेक्ट होता रहता है। और देखिए नीचे का तो हम यूज़ ही नहीं करते हैं, उसमें कितना ज़्यादा गंदा हो जाता है। अब हाउस हेल्प आती हैं वो अंदर से साफ़ कर लेती हैं, इवन हम भी साफ़ करेंगे तो अंदर अंदर से साफ़ करेंगे, नीचे वाला पोर्शन को कौन देखता है, मैं तो नहीं देखती। पर जब कभी देखती हूँ तो लगता है कि नहीं यार, इनको भी एक अटेंशन की ज़रूरत रहती है। वैसे ही ये जो जार्स की लिड होती हैं इन्हें भी टाइम टू टाइम निकाल के साफ़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इनमें तो देखिए ट्रांसपेरेंट है, पर ये ब्लैक वाले को जब मैंने खोल के देखा तो देखिए अंदर कितना ज़्यादा चीज़ें निकली हैं। तो दोस्तों मुझे तो ज्ञान आ गया है कि इन्हें भी टाइम टू टाइम निकाल के साफ़ कर लेना चाहिए। अगर आपने नहीं किया है तो आप भी आज ही आज कर लीजिएगा या कल कर लीजिएगा। अभी मैंने विनेगर, बेकिंग सोडा और डिश वॉशिंग जेल और साथ में गर्म पानी डाल दिया है। बस अब ये अच्छे से थोड़ी देर के लिए ऐसे ही सोख करके रहेंगे और उसके बाद मैं इनको धो दूँगी, बहुत इजीली धुल जाएंगे। इन्हें धोने के लिए आप गर्म पानी लेना तो उससे बहुत अच्छे से धुल जाते हैं। मेरे तो ब्रश भी यूज़ हुआ है क्योंकि आपने देखा ना एक की हालत तो बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई थी, उसे मैं दस साल से यूज़ कर रही हूँ। और कभी-कभी ध्यान दिया कि नहीं ठीक है नीचे से साफ़ करना है, बट वही है कि जब हम बर्तन साफ़ करते हैं तो जल्दी जल्दी में कर देते हैं, एक्चुअल में काफ़ी चीज़ें इकट्ठी होती रहती हैं इन छोटे छोटे कोनों में। तो इसका ख्याल मैं भी रखूँगी दोस्तों, आप भी रखना। और ये जो लिड्स होते हैं, इनको एयर टाइट बनाने के लिए जो इलास्टिक क्या लगा होता है तो ये अभी लग ही नहीं रहा था तो मैंने इन्हें थोड़ा सा गर्म पानी में डाला। बहुत हार्ड हो गए हैं, अगर आप ज़्यादा ज़ोर लगाएँगे तो टूट भी सकते हैं, इसलिए गर्म पानी में डालेंगे ना तो ये थोड़े से फ्लेक्सिबल हो जाते हैं और आसानी से एकदम वापस फिर से लग जाते हैं। ये ऐसी चीज़ें होती हैं दोस्तों, देखने में बिल्कुल ऐसी लगती हैं, साफ़ हैं, बट जब इनके पुर्ज़े पुर्ज़े अलग किए जाएँ तब पता लगता है कि कितना ज़्यादा इनमें क्या क्या भरा हुआ है। तो थोड़ा सा ध्यान ज़रूर दीजिए, महीने में एक बार इन्हें अच्छे से साफ़ कर दीजिए। अगर फ्रेंड्स आप बर्तन खुद साफ़ करते हैं तो अपने पास जो ब्रश आते हैं वो ज़रूर रखिए। कई कई ऐसे कोने होते हैं जो स्क्रब के साथ साफ़ नहीं होते हैं तो उनको उस टाइम साफ़ करा जा सकता है। अगर आपके पास नज़दीक में ही ब्रश पड़ा हो तो रात के बर्तन मैं खुद करती हूँ और उस टाइम मैं कोशिश करती हूँ ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी ऐसी चीज़ें क्लीन करके रख दूँ। और हर एक रात को बर्तन धोते हैं तो आज क्लीन नहीं हुआ तो ठीक है, नेक्स्ट दिन फिर से साफ़ करिएगा। धीरे धीरे cleaning करते रहते हैं तो साफ़ हो ही जाता है। और नाइट में जब kitchen एकदम साफ़ होता है, सिंक साफ़ होता है, खाली होता है तो बहुत अच्छा लगता है। I know कि सुबह उठ के फिर से वही काम होता है, वही चीज़ें साफ़ करने को होती हैं, पर ठीक है ना, एक तसल्ली सी मन में रहती है कि हमने साफ़ कर दिया है। और ऐसा भी है कि अगर आप छोड़ देंगे तो वो इकट्ठा होते होते एक दिन आपके ही सिर पे बॉम्ब फोड़ेगा कि चलो अब आज तो साफ़ करो ही हमें। और अगर कोई दूसरा देखता है तो उंगली आपकी तरफ ही उठेगी कि आपने ही इसे साफ़ नहीं किया है, चाहे आपके घर में हाउस हेल्प आती हो या नहीं हो। या आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, या तो आप साफ़ कराइए या तो खुद साफ़ के करके रखिए। तो यही है दोस्तों, मैं ज़्यादा नहीं बोलती हूँ हाउस हेल्प को क्योंकि उनका तरीका अलग होता है, अपना बड़ा तसल्ली भरा तरीका होता है। तो मैं खुद ही इन्हें जब कभी डीप cleaning करनी होती है तो करती हूँ। इससे पहले हमारे पास स्टील वाला दो बर्नर्स वाला गैस स्टोव होता था, तो उसे नॉर्मली जैसे साफ़ करते हैं वैसे ही साफ़ करती थी मैं, काफ़ी सालों से था। और एक दिन जब मैंने बिल्कुल ध्यान से देखा तो ऐसी कई जगहें होती हैं, ऐसे कोने होते हैं जहाँ तेल इकट्ठा होता रहता है और वो इतना ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है कि फिर साफ़ करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल भी हो जाता है। तो इस बार मैंने सोचा है जो भी मैं नई चीज़ लूँगी उसकी केयर मैं पहले से ही स्टार्ट करूँगी। ऐसा नहीं है कि जब उसकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाए तब जागना है। तो जब कभी भी नॉर्मल सफाई कर रहे होते हैं तो मुझे कहीं ऐसा दिखता है कि वो स्क्रब से नहीं हो रहा है तो मैं ब्रश निकाल के उनको साफ़ करने लग जाती हूँ। ये जो छोटे छोटे स्क्रूज़ होते हैं ना, इनके अंदर भी काफ़ी ज़्यादा ऑयल भरना शुरू हो जाता है, फिर वो बहुत ही मुश्किल हो जाता है निकालना।
तो दोस्तों, जब भी आपके पास आप सफाई कर रहे हैं तो टाइम निकाल के ऐसी ऐसी जगहें भी साफ़ कर लीजिए अपने अपने स्टोव में, क्योंकि फिर ये बहुत ही मुश्किल हो जाते हैं साफ़ करना। अब ये देखिए, ये बर्नर्स के नीचे वाला पार्ट काला हो चुका है, पर अभी भी हाथों में है बात। अभी इसे साफ़ किया जा सकता है और और काला होने से बचाया जा सकता है। आज मैं गैस को नीचे से भी अच्छे से साफ़ कर रही हूँ। ये नीचे वाली जो चीज़ होती है, इसे तो हम टोटली इग्नोर ही करते हैं। हमारा ये स्टोव एक साल से यूज़ हो रहा है और देखिए एक साल में जितना ये काला हुआ है ये अच्छे से साफ़ हो जाता है अगर आप विनेगर और बेकिंग सोडा का सॉल्यूशन लेते हैं। और स्प्रे बॉटल बहुत ज़रूरी है, इससे कम पानी यूज़ होता है और अच्छे से साफ़ भी हो जाता है, अंदर अंदर कोनों से भी निकल जाती हैं चीज़ें। और दूसरा है ये माइक्रोफाइबर क्लॉथ, ये जो पानी नीचे गिरता है इसको अच्छे से सोख लेता है। और तीसरा होता है हमारे ये ब्रशेज़, तो ये मैं अभी प्लास्टिक के ब्रिसल्स वाला ब्रशेज़ यूज़ ब्रश यूज़ कर रही हूँ, तो इससे वो स्क्रैचेस नहीं लगते हैं। तो ये सारी चीज़ें होती हैं दोस्तों जो आसान कर देती हैं हमारी cleaning को, तो कम टाइम लगता है और कम परेशानी होती है क्लीन करने में, तो थोड़ा मन भी लग जाता है कि नहीं नहीं अच्छे से हो गया है, जल्दी से हो गया है हमारा काम। तो ये सारे काम जो होते हैं मुझे मेड के आने से पहले पहले कंप्लीट करने होते हैं, क्योंकि फिर वो आ जाते हैं तो वो फिर जल्दी जल्दी काम करना ख़त्म करते हैं। तो इसलिए इन चीज़ों की तरफ आपको खुद ही ध्यान देना होगा, क्योंकि आपके लिए ये ज़्यादा वैल्यू करती हैं। अब बढ़ती हूँ चलिए नेक्स्ट चीज़ की तरफ। और हम तो रेंटेड अपार्टमेंट में रहते हैं और हमारे सिंक के ऊपर इस तरह की एक कैबिनेट बनी हुई है जिसमें ये वाले ट्रेज़ लगी हुई हैं। देखिए काली दिख रही हैं, एक्चुअल में ये स्टील की बनी हुई हैं, पर जब हम आए थे तब भी हमें इसी तरह की मिली ये। अब ये हुआ क्या है इनको तो मैं बताती हूँ आपको। और ये देखिए ये वाला कैबिनेट अच्छे से बंद भी हो जाता है, बर्तन धो लो और बंद करके रख दो, सूखते रहते हैं। तो ये देखिए जंग लगा हुआ है इन ट्रेज़ को और ये स्टील की हैं एक्चुअल में। मैंने काफ़ी बार इन्हें साफ़ करने की कोशिश की है, पर ये तो बहुत ही hardwork है, कुछ सॉल्यूशन चाहिए होगा इसके लिए जिससे ये साफ़ हो सकती हैं। तो मैंने ऑनलाइन ये देखा था और इसलिए मंगवाया कि ये जंग के लिए यूज़ होता है, रस्ट के लिए यूज़ होता है। अभी मैंने फूल को भी बीच में लगा दिया है क्योंकि ये फूल का कलर इतना प्यारा लग रहा है कि हट हट के नज़र इसकी तरफ ही जा रही है। एनीवेज, तो इस तरह की स्प्रे बॉटल आई हुई है, जैसे ताले या किसी स्क्रू में जंग लग जाता है तो उसमें लगाते हैं तो वो खुल जाते हैं। चलिए, तो मैंने सोचा इसमें लगा के देखती हूँ और मैंने बड़ी ही ईमानदारी से हर एक लाइन पे बहुत ही अच्छे से लगाया और इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया कि अब ये जादू होगा और ये सब साफ़ हो जाएगा। बालकनी में रखा बच्चों से बचाने के लिए, पर कोई फ़ायदा नहीं हुआ, कोई जादू नहीं हुआ, वो वैसा का वैसा ही रहा, थोड़ा बहुत निकला होगा।
तो नीचे वाली जो शेल्फ़ है इसके ऊपर मैं टेबल मैट मैंने काट के रखी हुई है ताकि जो जंग है वो बर्तनों पे ना लगे। अब बर्तन तो यहीं रखेंगे ना। कटलरी के लिए एक बास्केट रख देती हूँ तो नीचे वाली शेल्फ़ से बर्तनों को कोई जंग नहीं लगता है और ऊपर वाली शेल्फ़ में जाती हैं प्लेट्स। इस शेल्फ़ को मैं कभी-कभी साफ़ कर लेती हूँ, इसकी वजह से जो रस्ट है वो ज़्यादा नहीं जमा होता है इस पर और ना ही बर्तनों पे आता है। पर मुझे ऐसा लगता है इसको मैं रोज़ रगड़ रगड़ के धोऊँ तो एक दिन ये साफ़ हो ही जाएगी। वही है दोस्तों, मेहनत का ही काम है। और फिर सुनने को मिलता है कि होम मेकिंग में क्या ही मेहनत लगती है। तो दोस्तों दो चार मेन काम को छोड़ के जो अनगिनत ऐसे काम होते हैं जिन पे किसी की नज़र नहीं जाती है, उनमें से कुछ पे हमने आज नज़र डाली है और बाकी जो काम है उन पे हम बाद में नज़र डालेंगे। तब तक के लिए आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और खुश रहिएगा। Bye bye and take care.